गाईज, एलोन मस्क का दिमाग किस लेवल का है? इसका मैं आपको एक एक एक्जामपल देता हूँ. दरसल इबात है, साल 2008 ही, जब टेसला की एक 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 एमपलोई ने बिना अपनी पहचान बता एक न्यूज आउटलेट को एक लेटर लिखा, जिसमें उसने टेसला की कुछ internal information को leak कर दिया, और company के उपर customers के साथ गलत विवार से पेश आने के charges लगा दिये, जिसके बाद उस news outlet ने उस letter को publish कर दिया, जिससे टेसला की image बुरी तरह से प्रभावित हुई. अब टेसला में कोई यह नहीं जानता था कि वो employee कौन है जिसने यह letter लिखा है, लेकिन Elon Musk ने बड़ी ही smart तरीके से उस employee को पकड़ लिया, दरसल Elon Musk ने उस letter को copy करके एक word document पर paste किया, और फिर उस word document को save करके उसका file size चेक किया, जिसके बाद उन्होंने office के data bar printer से history चेक करवाई, तो उन्हें उसी size का same document, उसकी date और किसने print किया था, यह सब पता चल गया, और इस तरह से वो employee पकड़ा गया, और उसे job से निकाल दिया गया, Guys, गजब का दिमाग लगा है न, आपका Elon Musk के बारे में क्या-क्याल है comment section में ज़रू लिखेगा, और अमेरिका के हर KFC के बाहर free chicken के लिए लंबी-लंबी लाइने लग गई, जिसके बाद KFC ने 325 करोड के free chicken बाटे, लेकिन फिर भी लोगों की लाइने कमी नहीं हुई, और कई KFC के चिकन भी खतम हो गए, जिसके बाद customers ने protest किया, और कुछ ने तो KFC पर case भी कर दिया, औ और फाइनली KFC के प्रेजडेंट को ओपरा के शोव में जाकर इस ओपर को cancel करते हुए माफी मांगनी पड़ी, guys इसे कहते हैं अपनी पैरो पर कुलाडी मारना, आपका इस इवेंट के बारे में क्या खयाल है कॉमेंट सेक्शन में जरूर लिखेगा, और ऐसे amazing videos के लिए share, subscribe and like मिलते हैं अगली वीडियो में